तो आज मैं बना रही हूँ potato balls. मात्र ये रेसिपी 2 से 3 आलू में आप बनाकर रेडी कर पाओगे और इसका टेस्ट ऑसम है। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Welcome to my YouTube channel cooking with Simmo. तो potato balls बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे बॉईल किया हुआ potato, जिसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे। साथ में डालेंगे आधा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर, 2 चम्मच डाल देना कॉर्नफ्लावर। अब हम इसमें डालेंगे ब्रेड क्रम्बल्स, थोड़ा सा ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ धनिया का पत्ता और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करते हुए एक डो फॉर्म में रेडी करना है इसे। ये देखिए हाथ में बहुत ज़्यादा चिपकेगा तो आप ना हाथों में ऑयल लगाकर इसके बॉल्स बनाना। आप चाहे ना तो इसको स्क्वायर पीसेस में भी रख सकते हो, ये आपके ऊपर है कि आप इसे किस शेप में देना चाहते हो। तो इस तरीके से हमें बॉल बनाकर तैयार करना है। मैं छोटे छोटे पीसेस में बॉल बना रही हूँ। बॉल्स बन के हो गए हैं तैयार। तो अब हम इसे ब्रेड क्रम्बल में कोट कर लेंगे। यहाँ पे देखो मैं स्लरी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, डायरेक्ट इसे ब्रेड क्रम्बल से कोट कर रही हूँ। इसका टेस्ट पता है थोड़ा थोड़ा ना कटलेट जैसा लगेगा। तो इसी तरीके से मैंने सारे बॉल्स को ब्रेड क्रम्बल में कोटिंग कर लिया है और अब हम इसे ऑयल में फ्राई करेंगे। धीमी आंच पे इसे अलट पलट के गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। स्टार्टिंग में ना बहुत हल्के हाथों से इसे अलट पलट करना, वरना यह टूट जाएगा। तो देख सकते हो कि मैं कितने हल्के हाथों से इसे अलट पलट रही हूँ। बस ये बहुत अच्छे से फ्राई हो गया। आप देख सकते हो चारों तरफ से इसका गोल्डन कलर आ चुका है। तो अब हम इस स्टेज पे ऑयल से बाहर निकाल लेंगे। और ये जितना ऊपर से क्रिस्पी बना है ना कि आप पकौड़े खाना भूल जाओगे। इसे ऑयल में से निकालने के बाद ना किसी टिश्यू पेपर पे रख दीजिएगा ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो आप लोग अब कमेंट करके बताइए कि आपको ये potato balls कैसी लगी। मुझे तो ये बहुत टेस्टी लगी क्योंकि ये ऊपर से जितना क्रिस्पी है अंदर से सॉफ्ट है। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी तो लाइक कर देना। Thank you for watching this video. Please like and subscribe my channel.